Hello everyone, welcome to our channel MealoManager. पहले की वीडियो में हमने सारे टाइप्स के सीरियल्स यानी ग्रेन्स के बारे में समझा था। आज हम उनमें से ही एक amaranth यानी राजगिरा या चौलाई के बारे में समझेंगे। इससे पहले हम Buckwheat पर वीडियो बना चुके हैं, आप अगर चाहे तो उसे भी देख सकते हैं। इस यूट्यूब वीडियो में हम बात करेंगे कि राजगिरा या amaranth का origin कहाँ हुआ था, इसका cultivation कहाँ होता है, इसमें कौन-कौन से न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होते हैं और इसको अपनी डाइट में ऐड करने से क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट हमें होते हैं और इसकी पॉपुलर डिशेस कौन-कौन सी है। तो सबसे पहले बात करते हैं इसकी हिस्ट्री और origin की। amaranth ये एक बहुत ही पुराना ग्रेन है, बहुत पहले से प्रेजेंट है। साउथ अमेरिका के अर्जेंटीना में इसके सीड मिले थे जो सात से आठ हज़ार साल पुराने थे। टेहुकैन करके एक सिटी है मैक्सिको में, वहाँ की गुफाओं में भी इसके एविडेंस मिले हैं और वहीं से इसको डोमेस्टिकेट किया गया है ऐसा माना जाता है। हालांकि कुछ रिसर्चर्स amaranth के origin को लेकर कंफ्यूजन में है कि क्या इसका origin एशिया और अमेरिका ऐसे दोनों जगह पे हुआ था या फिर इसका origin सिर्फ अमेरिका में हुआ था। लेकिन क्योंकि इसकी सारी वेराइटीज़ अमेरिका में पाई जाती है और एशिया में उसके कंपैरिजन में बहुत ही कम वेराइटीज़ मिलती है, तो ज़्यादातर लोग ऐसा मानते हैं कि इसका जो origin हुआ था वो अमेरिका में ही हुआ था। इंडिया में एक्सकैवेशन यानी खनन के दौरान amaranth के सीड्स उत्तर प्रदेश में मिले थे जो लगभग थाउजेंड बीसी के टाइम के होंगे ऐसा एस्टिमेट किया जाता है। लेकिन राजगिरा का जो सबसे महत्वपूर्ण उल्लेख मिलता है वो है एस्टेक साम्राज्य में। एस्टेक यह फोर्टीन से सिक्सटीन सेंचुरी के टाइम में एम्पायर था। एस्टेक एम्पायर में amaranth का बहुत यूज़ होता था। एस्टेक लोगों के लिए amaranth उनका मुख्य धान्य था। उनके उत्सव में भी इसके अलग-अलग डिशेस बनते थे। लेकिन जब स्पेनिश लोगों ने एस्टेक एम्पायर पर अटैक कर उन्हें हराया तो इसका उत्पादन बहुत कम हो गया। फिर नाइनटीन सेवेंटीज़ में इसके Nutritional benefits के कारण फिर से लिमलाइट में आया ये और आज तो सारी दुनिया में ही इसका प्रोडक्शन होता है। तो अब बात करते हैं इसके cultivation की। हमें सबसे पहले समझना होता है कि amaranth एक जीनस है और इसके सत्तर अलग-अलग स्पीशीज़ है, यानी सत्तर अलग-अलग प्रजाति है। इसमें से बारह को ही हम कल्टीवेट करते हैं। उसमें भी जो अनाज है यानी ग्रेन है वो सिर्फ तीन स्पीशीज़ से मेनली आता है। इन स्पीशीज़ के नाम है एमेरंथस क्रुएंटस, एमेरंथस हाइड्रोकॉन्ड्रियाकस और एमेरंथस क्वाड्रेटस। amaranth का उत्पादन साल भर हम कर सकते हैं। ये हॉट ह्यूमिड या हॉट ड्राई ऐसे क्लाइमेट में भी ग्रो हो जाता है। ये सारी प्रकार की मिट्टी में ग्रो होता है। हाँ, अगर मिट्टी उपजाऊ हो और वाटर, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी हो तो प्रोडक्शन और भी ज़्यादा होता है। राजगिरा सारे कॉन्टिनेंट्स में ग्रो किया जाता है और साउथ अमेरिका के पूरे कॉन्टिनेंट में ही इसका प्रोडक्शन होता है। इसका production USA, Mexico, China, Russia, Peru और अर्जेंटीना ये सबसे ज़्यादा करते हैं। इंडिया में भी राजगिरा का प्रोडक्शन होता है। इंडिया में जो राजगिरा प्रोड्यूसिंग स्टेट्स है वह है केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना।
अब बात करते हैं इसकी Nutritional प्रोफाइल के बारे में। Nutritional प्रोफाइल में हम कुक्ड amaranth के Nutritional वैल्यू की बात करेंगे। रॉ amaranth यानी बिना पकाए तो हम इसे खा नहीं सकते, तो उसे कुक करके ही खाना होता है। तो Nutritional प्रोफाइल में भी हम कुक्ड amaranth की ही Nutritional वैल्यू की बात करेंगे। तो अगर हम 100 ग्राम कुक्ड amaranth लेते हैं तो उसमें 19 ग्राम्स कार्बोहाइड्रेट, जिसमें से 2 ग्राम तो डाइटरी फाइबर ही रहेगा, 2 ग्राम फैट और 4 ग्राम प्रोटीन होता है और साथ ही 75 ग्राम वाटर होता है क्योंकि ये कुक्ड amaranth है। विटामिन्स की बात करें तो vitamin B one, B two, B three, B six और बी नाइन होता है। साथ ही इसमें विटामिन सी भी होता है। अगर मिनरल्स की बात करें तो manganese, iron, calcium, magnesium, phosphorus, potassium, zinc, selenium ये सारे होते हैं। मैंगनीज तो बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें होता है। डीवी के ऑलमोस्ट 45% मैंगनीज इसमें मिल जाता है। अब आप पूछो कि ये डीवी क्या होता है, तो डीवी का मतलब होता है कि एक न्यूट्रिएंट की जो डेली रिक्वायरमेंट है उसका कितना परसेंट हमें एक आधा फूड खाने से मिलेगा, तो उसको कहते हैं डीवी यानी डेली वैल्यू परसेंटेज। तो ठीक है, अब हम बात करते हैं प्रोटीन्स की। तो अगर प्रोटीन के बारे में बात करें तो राजगिरा यानी amaranth में एक complete protein है। इसमें सारे इसेंशियल अमाइनो एसिड्स होते हैं, नौ के नौ इसेंशियल अमाइनो एसिड इसमें प्रेजेंट होते हैं। हालांकि ल्यूसिन और थ्रियोनाइन की क्वांटिटी कम होती है, लेकिन ये ल्यूसिन और थ्रियोनाइन जो है ये व्हीट और राइस में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होता है, तो इसकी डिफिशियंसी यूजुअली ह्यूमंस को होती नहीं है। तो अब बात करते हैं राजगिरा के health benefits की। पहला तो ये कि ये बहुत अच्छा प्रोटीन है, तो ग्रोइंग चिल्ड्रंस, एथलीट्स और बॉडी बिल्डर के लिए ये बहुत अच्छा होता है। आयरन कंटेंट भी हाई होता है, जिससे हीमोग्लोबिन लेवल मेंटेन रहती है और आरबीसी प्रोडक्शन भी ठीक रहता है। हाई मैंगनीज न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस यानी ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स से हमें बचाता है। फास्फोरस, मैग्नीशियम हड्डियों को मजबूत करते हैं। मैग्नीशियम मसल को हेल्दी बनाए रखता है और उन्हें हाई परफॉर्मिंग स्टेट में रखता है। कैल्शियम का भी यह अच्छा सोर्स होता है, तो ये हड्डियों को भी वीक नहीं होने देता। इसका डाइजेशन भी आसानी से हो जाता है और ये हमारे इंटेस्टाइन में जो फ़ायदेमंद बैक्टीरिया है उनकी उनको भी सपोर्ट करता है। amaranth ग्लूटेन फ्री होता है, यानी जिन्हें सीलिएक डिसीज या ग्लूटेन डाइजेशन डिसऑर्डर है तो वो लोग भी इसका सेवन कर सकते हैं। वेट वेट लॉस के लिए भी आप इसको अपनी डाइट में ऐड कर सकते हैं, उसके लिए भी ये काफ़ी बेनिफिशियल है। प्रेगनेंसी के टाइम भी ये बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसमें विटामिन बी नाइन यानी फॉलेट और आयरन की अच्छी क्वांटिटी होती है, तो ये काफ़ी बेनिफिशियल साबित होता है। ये कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है, ऐसा कुछ स्टडीज़ में पाया गया है, तो ये हार्ट हेल्थ के लिए भी अच्छा है। amaranth हेयर लॉस और हेयर ग्रेइंग को भी कम करने में मदद करता है और स्किन के लिए भी अच्छा प्रूव होता है। इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट्स फिनोलिक एसिड होते हैं वो लीवर को हेल्दी स्टेट में बनाए रखते हैं और कैंसर रिस्क को भी कम करते हैं। लूनासिन नाम का एक पेप्टाइड होता है जो एंटी इन्फ्लामेटरी होता है, यानी सूजन को वो कम करता है और कैंसर रिस्क को भी वो कम करता है।
ये कैटरेक्ट यानी जो एक आंखों की बीमारी होती है और साथ ही मस्कुलर डिजनरेशन, इनको भी ये प्रिवेंट करता है। तो राजगिरा को अपनी डाइट में ऐड करने से आपको कई ज़्यादा फ़ायदे मिल सकते हैं। लेकिन एक बात का हमें याद रखना होगा, राजगिरा का ग्लाइसेमिक इंडेक्स थोड़ा ज़्यादा होता है, तो जिनको डायबिटीज़ का प्रॉब्लम है वो इसे अपनी डाइट में ऐड करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करें। ठीक है, अब बात करते हैं राजगिरा की कॉमन डिशेस की। तो राजगिरा के लड्डू, राजगिरा का हलवा या जिसे सीरा कहते हैं, फिर राजगिरा के पैटे
या आलू टिक्की जिसे हम कहते हैं, फिर वेस्ट में amaranth पैनकेक और amaranth amaranth कुकीज़ बहुत फेमस है और और भी अलग अलग रेसिपीज़ हम राजगिरा से बना सकते हैं। राजगिरा आपको लोकल स्टोर्स में इजीली मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हैं। तो ये था न्यूट्रिशियस राजगिरा के बारे में वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.